हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल पे Longtermshares में, LTS में। और अगर आप नए हैं ज़रूर देखिए यहाँ पे सब्सक्राइब कर और बेल आइकन में ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नई वीडियो की इन्फॉर्मेशन या नोटिफिकेशंस मिल जाया करें। एक PSU कंपनी के बारे में आज रिव्यू देने जा रहा हूँ और PSU कंपनी ऐसे जिसके रिटर्न देख के आपके मुंह में ज़रूर पानी आ जाए कि भाई भारत सरकार का उपक्रम या भारत सरकार की कंपनी कैसे इतना अच्छा रिटर्न दे सकती है। लेकिन वो क्या है, आइए देखते हैं। पहले हम मोटा-मोटा देख लेते हैं। कैनफिन होम्स लिमिटेड 9 अगस्त को जो लास्ट क्लोजिंग प्राइस था 386, आज है 11 अगस्त 2019। आज मार्केट बंद है, आज संडे है और कल भी बकरीद है, शायद बंद रहेगी मार्केट। तो इस प्रकार से जो इसका 52 वीक लो था 217 और हाई था 420। 420 नंबर थोड़े गलत नहीं लग रहे हैं? <laughs> 420, एनीवेज 420। और इसकी मार्केट कैप भी हम देख लेते हैं। मिड कैप है five thousand one hundred forty seven crore, E P S है 22 का, पी रेशियो 16, इंडस्ट्री पी है जबकि 24 की, बुक वैल्यू 133 की एंड प्राइस टू बुक है 2.89 एंड डिलीवरी है इसकी डिलीवरेबल 23.63 के आसपास। फेस वैल्यू 2 की है। और कुछ बेसिक चीज़ें मैं आपकी इसकी वेबसाइट पे लेके आपको दिखाना चाह रहा हूँ कि करती क्या है। बहुत सारी चीज़ें इसमें लिखी हैं, बताई गई हैं, तो अगर वो सारी डिटेल्स मैं आपको बताऊंगा तो बहुत लंबा वीडियो बन जाएगा, इसलिए मैं शॉर्ट में, ब्रीफ में आपको कुछ समझाने की कोशिश करूंगा कि क्यों कंपनी इतनी अच्छी लग रही है, इसके रिटर्न्स क्यों इतने अच्छे हैं, या फिर आने वाले समय में क्या ये कंपनी इसी तरीके के रिटर्न देती रहेगी जिस प्रकार से 10 सालों में इसने दिए हैं। तो मैं आगे रिटर्न भी दिखाऊंगा आपको। यहाँ पे अगर हम लेगेसी में देखते हैं तो आइए देखते हैं। Can Fin Homes Limited, a housing finance company promoted by Canara Bank. आप समझ गए होंगे कैनरा बैंक एक बैंक है और उसी की सब्सिडरी या उसी के द्वारा संचालित है। इन 1987 से the international year of shelter for the homeless, the company is incorporated under Companies Act 1956। The first housing finance company floated by any nationalised bank in the country, founder chairman Shri B Ratnakar. Main objective of the setting up the company was promoting home ownership and increasing the housing stock in the country. The initial shareholders of the company were Canara Bank, Can Bank Financial Services, HDFC and UTI. One of the very few, uh, how HFCs permitted by NHB for taking deposits from public. ये भी एक, अ, अ, बहुत ही कम होता है कि कोई हाउसिंग फाइनेंस या फिर ऐसी कोई कंपनी हो जो पब्लिक से डिपॉजिट ले, है ना। बहुत सारे, अ, एन बी एफ सीज को नहीं अलाउड होता है। Listed in 1991, history of Uninterrupted profits and dividend paying since inception with 100% dividend declared since financial year 16. Nice, अच्छा डिविडेंड पे करती है। टू प्रमोट होम ओनरशिप, अब देखिए फोकस इनका क्या है, इनका लक्ष्य क्या है, to promote home ownership across the country with a motto of friendship finance. ठीक है, focus on housing loans to individuals. 88% of the loan book is for housing and 12% for non housing. तो अट्ठासी परसेंट जो इनका टॉप सेगमेंट है वो हाउसिंग से है, होम फाइनेंस से, और 12% है नॉन हाउसिंग से। Focus on how, focus on low and middle income group individuals and first time home buyers. तो इनका जो लक्ष्य है कि जो पहली दफ़ा घर ले रहे हैं या फिर जो मिडिल क्लास के लोग हैं उनके लिए, तो जाहिर सी बात है कि वो बहुत बड़ा लोन तो ले नहीं सकते, तो एक लिमिटेड इनकम वाले जो सैलरीड पर्सन है, we are the preferred lenders of the salaried class, है ना, जो जॉब पे हैं, सैलरीड हैं, उनको ज़्यादा ये लोग प्रेफर करते हैं। A major percentage of our loan book comes from the salaried and professional segment. However, during the last 5 years, we have been increasing our exposure to self-employed and non-professional category. इन्होंने अब जो है सैलरीड के अलावा भी जो और जो सेल्फ इंडिपेंडेंट या इंडिविजुअल या एम्प्लॉयड हैं, बिजनेसमैन हैं, उनको भी ये फोकस कर रहे हैं पिछले 5 साल से, और उनको भी लोन देना शुरू किया हुआ है। Asset quality is our main strength and major differentiator from rest of the housing finance companies. Okay, अच्छा, रीच में आते हैं तो यहाँ पे देखते हैं कि हेडक्वार्टर्स, खैर हेडक्वार्टर्स से हमें क्या देखना है। पैन इंडिया प्रेजेंस में 160 ब्रांचेस, इनकी जो है 160 ब्रांचेस हैं और 21 अफोर्डेबल हाउसिंग लोन सेंटर्स हैं, 14 satellite offices, 189 outlets in the total over 100 cities spread across 21 states and union territories. Our conscious focus is the penetrate deeper into our known territory in southern India while expanding to potential centers in the other parts of the country. Anyways, anyways आगे बढ़ते हैं, बहुत सारी चीज़ें इन्होंने लिख रखी हैं और लोन स्कीम में हम डायरेक्टली आते हैं कि लोन स्कीम में क्या है। As of now, Can Fin Homes Limited 24 housing loan and non-housing loan products, namely individual housing loans, builder loans, credit linked subsidy schemes under Pradhan Mantri Awas Yojana, credit linked subsidy scheme for middle income group. तो इनका जो लक्ष्य है, जो जैसे कि अभी मोदी, अ, प्रधानमंत्री साहब ने कहा है कि हम एक पर्टिकुलर ईयर में सबको एक आवास उपलब्ध कराएंगे जो होमलेस हैं, तो जाहिर सी बात है किसी के पास कैश तो पड़ा नहीं है कि वो ख़रीद लेगा। जो भी घर खरीदे जाएंगे तो ऐसी कंपनियां ही उनको फाइनेंस करेंगी। और ये जो कंपनी है कैनफिन होम्स, इसका टारगेट है कि हम सैलरीड पर्सन को टारगेट करें, तो एक बहुत ही लिमिटेड अमाउंट में ही ये हाउस, हाउसिंग लोन देंगे, जिससे इनके एनपीए बढ़ने का ख़तरा बिल्कुल भी नहीं रहेगा। जिस प्रकार से और बाकी कंपनियों की स्थिति है उससे इसकी स्थिति अच्छी दिख रही है। चलिए, ये तो रहा बेसिक चीज़ें आपने जान लिया। अगर हम देखते हैं रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉय है 9.67% का है, रिटर्न ऑन इक्विटी है 18% के से ज़्यादा की, और सेल्स ग्रोथ 68% के आसपास है। प्रॉफिट लॉस में अगर हम ईयर ऑन ईयर, अगर हम साल दर साल इसकी रेवेन्यू की ग्रोथ देखते हैं, जैसे 2000 मार्च आठ, 8 9 10 11 12 से लेके मार्च 19 तक के और ट्रेलिंग 12 मंथ, तो लगातार रेवेन्यू में देखिए ग्रोथ है। ऐसा नहीं है कि यहाँ पे ज़्यादा हो और यहाँ पे कम हो गया, देखिए यहाँ पे लगातार इसके रेवेन्यू में ग्रोथ है। इसी प्रकार हम सीधे नेट प्रॉफिट में भी आते हैं 2008 से, तो यहाँ पे देखिए लगातार इनका जो है नेट प्रॉफिट इंक्रीज हुआ है ईयर ऑन ईयर, है ना। तो इस तरीके से शानदार, और ईपीएस भी इनका देखिए बढ़ा हुआ है, अर्निंग पर शेयर लगातार, और यहाँ पे भी जाकर 22.28 है मार्च 2019 में। और यहाँ पे ट्रेलिंग 12 मंथ वो भी हम देख लेते हैं दूसरी साइड पे चल के फ़िलहाल इसके आंकड़े। तो रिटर्न पहले हम देख लेते हैं, 10 सालों में इसने पच्चीस सौ उनसठ परसेंट यानी कि ढाई हज़ार से ज़्यादा के रिटर्न दिए हैं। 5 सालों में साढ़े चार सौ परसेंट के। एक PSU कंपनी से आप इतनी उम्मीद कैसे कर सकते हैं, कितनी सधी हुई कंपनी है फाइनेंस की। और 4 सालों में 139, 3 सालों में 34 और 2 साल में यहाँ पे लॉस है 32% का, लेकिन एक साल से लगातार यहाँ पे पॉजिटिव रिटर्न्स हैं। <clears throat> सॉरी। और अब हम देख लेते हैं थोड़े से बेसिक फाइनेंशियल यहाँ पे जो है, अगर हम देखते हैं जून 18 से जून 19 में कंपेयर कर रहे हैं तो यहाँ पे 20% की अपसाइड है नेट सेल्स में, ऑपरेटिंग प्रॉफिट में भी 19% की अपसाइड है और नेट प्रॉफिट में भी यहाँ पे जो है 10% से ज़्यादा की अपसाइड है। वहीं पे अगर हम क्वार्टरली देखते हैं मार्च 19 से जून 19 क्वार्टर वन के, तो यहाँ पे नेट सेल्स में साढ़े चार परसेंट की अपसाइड है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट में साढ़े पाँच परसेंट की अपसाइड है और नेट प्रॉफिट में भी यहाँ 20% से ज़्यादा की अपसाइड है और मार्जिन में भी यहाँ पे जो है अपसाइड है। तो इस तरीके से एक शानदार कंपनी है। प्रमोटर्स के पास 30% ज़्यादा के होल्डिंग है और कोई भी शेयर गिरवी नहीं है। और एफ आई आई जिसमें कम है, mutual funds की भले ही 16 स्कीम्स हैं, थोड़ी सी इंश्योरेंस भी बहुत कम है, 0.14% के आसपास की।
और फाइनेंस हाउसिंग PSU देखिए हाउस है, डिविडेंड पेइंग स्टॉक दो रुपये पर शेयर के हिसाब से पे किया हुआ है और अपनी इंडस्ट्री में आठवीं पोजीशन पे है, मिड कैप की कंपनी है। तो फ्रेंड्स मैंने रिटर्न भी बता दिया इस कंपनी के, करती क्या है वो भी बता दिया, और मुझे तो इसके फंडामेंटल काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। तो आने वाले समय में हो सकता है कि जिस प्रकार से हाउसिंग को लेके फोकस किया जा रहा है कि आम लोगों के पास खुद का अपना घर हो, तो जाहिर सी बात है ये कंपनियां ही उनको जो है फाइनेंस करेंगी। तो मुझे लगता है कि इनका बिज़नेस बढ़ेगा और जब इनका बिज़नेस बढ़ेगा तो स्टॉक प्राइस भी अच्छा होगा। अगर इनका नेट प्रॉफिट ऐसा ही रहा कंटिन्यूअस ग्रोथ तो अच्छे रिटर्न मिलेंगे, लेकिन लंबे समय के निवेशक ही इसमें इन्वेस्ट करें। और चूँकि ये PSU कंपनी है तो बहुत ज़्यादा इसमें ख़तरा भी नहीं है, ये एक फाइनेंस की कंपनी है तो आप बेफिक्र रहें। और मैं यहाँ पे एक इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ पर्टिकुलर स्टॉक के या कंपनी के, इसमें मैं कोई रिकमेंडेशन नहीं दे रहा कि आप ख़रीदिए या आपके पास अगर एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर है तो बेचिए, ऐसा कुछ नहीं है। आपकी अपनी रणनीति या सूझबूझ होनी चाहिए। Thank you for watching this video friends. और हाँ, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया ज़रूर कर लीजिए, और अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक वगैरह जो भी करना हो करिए। Thank you so much.